ताकि आपका रिज्यूम और अच्छा दिखाई दे कि मैंने ऑलरेडी एक गेम बनाया हुआ है Python लैंग्वेज में, मुझे उसका लॉजिक पता है। आप ये चीज़ भी मेंशन कर सकते हो। जैसे कि सबसे पहले आपको करना क्या है, Python में एक लाइब्रेरी होती है जिस लाइब्रेरी का नाम है टर्टल। इस लाइब्रेरी को हमें इंपोर्ट कराना है। इसके पास बहुत सारे फंक्शंस हैं, बहुत सारे क्लासेस हैं, उनका ऑब्जेक्ट बना के हमें इस गेम को बनाना है। स्नेक का गेम जो ऐसा होगा, मैं आपको दिखाता हूँ कैसा होगा कि एक स्क्रीन दिखाई देगी यहाँ पे, और यहाँ पे जो है हमारा स्नेक यहाँ से स्टार्ट कराएंगे हम चाहिए तो। फिर आप उसका जो हेड होगा पहली बार वो राउंड शेप में भी बना सकते हो, सर्कल के फॉर्म में, स्क्वायर के शेप में रख सकते हो, एरो के शेप में रख सकते हो, जैसे चाहिए वैसे। उसके बाद इसकी शुरुआत करा दोगे चलने की, कहीं से भी। चलने का मतलब ये होता है, ये एक ऑब्जेक्ट मान लेते हैं, इस ऑब्जेक्ट को आपको शिफ्ट करना है। मैं आपको बता दूं कि अगर आप जानते होगे तो ग्राफ जो होता है वो ऐसा होता है, पता ही है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, पता है कि नहीं। इस तरफ आपको भी पता है पॉजिटिव पार्ट है, इस तरफ यहाँ पे नीचे की तरफ, और इस तरफ निगेटिव पार्ट है। तो अगर मान लेते हैं ये टोटल आपका जो स्क्रीन है वो 300 का है, मतलब 0 से लेके अगर ये जाता है 300 तक, तो इस साइड 300, मतलब टोटल 600 हो जाता है। मतलब 0 टू 300, 0 टू माइनस 300, तो टोटल 600 ही हुआ ना, 300 प्लस 300 600, ऐसे ही तो होगा ये। तो यहाँ पे जैसे लिख देता हूँ माइनस वन फिफ्टी, यहाँ पे वन फिफ्टी, इस तरीके से। अब यहाँ पे निगेटिव होगा नीचे, यहाँ पे लिख देता हूँ माइनस वन फिफ्टी और यहाँ पे वन फिफ्टी, बराबर। तो ये टोटल 600 बाय 600 की स्क्रीन है, 600 बाय 600। तो आपको जो बनाना पड़ेगा विंडो, जो टर्टल है ये, वो 600 बाय 600 की स्क्रीन बनानी पड़ेगी। तो स्क्रीन तो बनानी ही है। उसके बाद आप चाहो तो अपने हेड को, ये जो ऑब्जेक्ट है इसको 20 से बढ़ा सकते हो। अगर बीच में 0 है तो 20 बढ़ेगा तो 20 हो जाएगा, और 20 बढ़ेगा तो 40 हो जाएगा, और 20 बढ़ेगा तो 60 हो जाएगा। ऐसा लगेगा वो आगे जा रहा है। जब 20 बढ़ाओगे तो इसको हटा के आगे शो कराओ, फिर 20 बढ़ा के इसको हटा के आगे शो कराओ, ऐसा लगेगा वो मूव कर रहा है, ऐसा लगेगा। और लेफ्ट साइड में माइनस करते जाओ, माइनस बीस, माइनस चालीस, माइनस साठ, ऐसे भी आप करते जाओगे तो भी आपका काम हो जाएगा। तो ये चीज है। इसके बाद जब आप प्रोग्राम शुरू करने वाले हो तो आपको एक मॉड्यूल इंपोर्ट करना पड़ेगा, एक फाइल इंपोर्ट करनी पड़ेगी जिसका नाम है टर्टल। इसको आपको इंपोर्ट कराना पड़ेगा क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी क्लासेस हैं जिनका ऑब्जेक्ट बनाना है हमें और हमें अपना काम कराना है। तो जब तक आप इस मॉड्यूल को इंपोर्ट नहीं करोगे अपना काम नहीं कर सकते। आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, अगर आपके पास ये मॉड्यूल नहीं है तो आप इस मॉड्यूल को डाउनलोड भी कर सकते हो।
वो भी बताता हूँ कैसे करेंगे। तो एक ये बात हो गई, मैं आपको दिखाता हूँ, रुको, कि डाउनलोड करने की प्रोसेस क्या है। कुछ भी नहीं करना है आपको, जस्ट यहाँ पे सी एम डी में जाना है, कमांड प्रॉम्प्ट में, और यहाँ जाने के बाद सिर्फ इतना सर्च करना है पी आई पी इंस्टॉल, और यहाँ लिख देना है टर्टल लाइब्रेरी है तो टर्टल लिख देना है। मैं इंटर बटन दबा के देखता हूँ क्या होता है, कि डाउनलोड सच में स्टार्ट होता है या फिर नहीं, अभी पता चल जाएगा। अगर ऑलरेडी डाउनलोडेड होगा तो ये बोलेगा कि है, हाँ ये बोल रहा है कि है ऑलरेडी, ये दूसरा बता रहा है पीआईपी अपग्रेड करने को, हो चुका है, ये है पहले से मेरे पास, इसीलिए ये ले नहीं रहा है यहाँ पे। यहाँ पे रुको, फिर दूसरा टर्टल मॉड्यूल मैं चेक कर लेता हूँ। गूगल पे सर्च करते हैं, अगर आपको नहीं पता कि क्या लिखना पड़ता है, टर्टल मॉड्यूल पीआईपी इंस्टॉल, बस इतना कुछ भी सर्च करोगे, ये पहली वेबसाइट आ रही, पी पी वाई पी आई, कुछ भी लिख दो टर्टल मॉड्यूल। ये क्या इंस्टॉल Python टर्टल, ओके ऐसा लिखना पड़ेगा, इंस्टॉल Python टर्टल, तो लिख देते हैं वही चीज, इसको क्लियर करा देता हूँ, इंस्टॉल Python टर्टल लिखना पड़ता है। अब देखते हैं, हाँ ये बोल रहा है ऑलरेडी सेटिस्फाइड, मतलब आपने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, बस बात खत्म। तो इस मॉड्यूल को आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा, डाउनलोड करना पड़ेगा। क्या होता है कभी-कभी यहाँ पे आ जाता है अननोन कमांड, मान लेते हैं आपने कुछ और लिख दिया इंस्टॉल, ये देखो ये क्या आ रहा है, पीओपी इज नॉट रिकॉग्नाइज, ऐसा भी आता है, पीआईपी पे भी ऐसा आता है। मैं पीओपी पे नहीं बोल रहा हूं, मैंने जानबूझ के गलत लिखा कि क्या दिखता है वो बता रहा हूं, पीआईपी पे भी गलत आता है। इसलिए जब भी आप पहली बार Python को इंस्टॉल करोगे तो उस समय इंस्टॉल करते समय नीचे ना एक चेक मार्क होता है, ऐड टू पाथ। जब आप पहली स्क्रीन आती है, आप Python सॉफ्टवेयर डाउनलोड करो, उस पर डबल क्लिक करो, एक स्क्रीन आएगी, नीचे लिखा होगा ऐड टू पाथ, उस पर चेक मार्क जरूर करना, डायरेक्ट इंस्टॉल मत करना। डायरेक्ट कर लोगे तो वो पाथ मिसिंग होगा, इसलिए ये प्रॉब्लम आएगी। इसका सॉल्यूशन भी होता है, लेकिन अभी जाने दो, इतना आसान है तो फिर वो उसमें आप चेक मार्क करके बात खत्म करो। अब दूसरा सॉल्यूशन है पाथ सेट करना वगैरह, वो सब अभी नहीं बता रहा हूं मैं। हाँ, अब आते हैं हम अपने प्रोग्राम पे। सबसे पहले मैं आइडियली सॉफ्टवेयर ओपन कर लेता हूं, जहां जहां जिस जिसकी जरूरत पड़ेगी मैं उसे यूज करूंगा। यहाँ पे एक ऑप्शन है फाइल, यहाँ पे एक ऑप्शन है न्यू, और इसे मैं सेव कर लेता हूं अपने उसी फोल्डर में जहां मैं अपने सारे प्रोग्राम सेव करा रहा हूं। मैं इसे रखूंगा सी डी डी ड्राइव के अंदर, जहां मेरा नहीं ई नहीं डी ड्राइव कहाँ गया। मैं डायरेक्ट पढ़ के भी बता सकता था, बहुत जल्दी हो गया होता एक ही लेक्चर में, लेकिन जाने दो, एक लेक्चर और ले लेंगे, लेकिन अच्छे से करेंगे। तो इसको मैं रखता हूँ नहीं ये फोल्डर तो नहीं है हमारा, चलो यहीं पे, हाँ यही रख देता हूँ, इसका नाम रख देता हूँ snake game dot P Y. P Y extension देना मत भूलना कभी, क्योंकि आप Python के प्रोग्राम करोगे तो पी, पी वाई एक्सटेंशन देना ही पड़ेगा आपको। दे दिया मैंने। उसके बाद इंपोर्ट लिखता हूं यहाँ पे क्या, टर्टल। इसके अंदर के किसी भी, अ, मेंबर को कॉल करने के लिए टर्टल डॉट लगाना पड़ेगा आपको, इसके अंदर का कोई भी मेंबर अगर आप कॉल करना चाहते हो तो। हाँ, लेकिन मुझे एक और मॉड्यूल की जरूरत है जिसका नाम है रैंडम। मैं आपको बता देता हूं रैंडम इस मॉड्यूल की जरूरत क्या है और ये करता क्या है। इसके अंदर कुछ फंक्शंस होते हैं, जैसे कि मा-, अ, एक रैंड इंट नाम का फंक्शन होता है। क्या काम का है मालूम है वो? जैसे मान लेते हैं कि आपका जो फूड है का कहीं, अ, एक राइट साइड में कोने में दिख रहा है, कहीं लेफ्ट साइड में नीचे दिख रहा है, कहीं भी आ जाता है वो। तो जब आपका फूड आप, वो जो स्नेक जाके खाएगा तो वो फूड कहीं भी दिखाई देगा, तो वो कहीं भी दिखाई दे, एक नंबर जनरेट किया जाए रैंडम इंट नाम का, इसके लिए इस रैंडम नाम के, अ, मॉड्यूल की हमें जरूरत पड़ने वाली है। फिर मैं लिखता हूँ इंपोर्ट और उसके बाद लिख देता हूँ टाइम। टाइम की भी जरूरत पड़ेगी आपको, स्पीड वगैरह चेंज करना होगा या कुछ भी करना होगा तो टाइम की भी आपको जरूरत पड़ने वाली है। बस ये तीन मॉड्यूल्स की हमें टोटल जरूरत पड़ने वाली है। उसके बाद एक मेमोरी बना लेता हूं, चलो डीले नाम की, नॉर्मल डी नाम की भी बना सकता था लेकिन डीले से आपको भी समझेगा मैं किस चीज की बना रहा हूं। इसमें स्टार्टिंग में 0.1 रख देता हूं इस मेमोरी में। आगे देखो क्या होगा, मैं क्या करूंगा वो आप आगे देखोगे। ये डीले 0.1, इसकी जरूरत कहां पड़ने वाली पता है? डी नाम की मेमोरी में 0.1 जब रखूंगा तो फ्यूचर में क्या होगा, आपकी जो स्पीड होगी ना उसको मैं कम कराऊं, डीले को कम कराऊंगा। मुझे एक बात बताओ, जब आप एक फूड खाओगे तो स्नेक की स्पीड बढ़नी चाहिए, दूसरा खाओगे और बढ़नी चाहिए, तो डीले को कम करने से ही तो स्पीड बढ़ता है। आप डीले कम करोगे तभी तो जल्दी क्लास में आओगे, डीले को कम करने से ही स्पीड बढ़ेगा। तो मैं वही बोल रहा हूं, डीले इज इक्वल टू, अभी ये माइनस कराऊंगा बाद में। उसके बाद एक और मेमोरी बना देता हूं स्कोर कार्ड नाम की, जिसमें जीरो रख देता हूं, क्योंकि स्टार्टिंग का स्कोर कार्ड जो होगा वो जीरो ही होगा, स्कोर जीरो ही होगा, और हाईएस्ट स्कोर जो होगा वो भी जीरो होगा। स्टार्टिंग में तो सबको जीरो ही रखना है, बाद में कुछ कोड है जो बार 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 चलेगा, एक बार थोड़ी चलने वाला है। उसके बाद मैं क्या करने वाला हूं, पहले बॉडी बनाने वाला हूं, तो कमेंट में लिख दूं क्या, creating a body of a snake, creating a body. सबसे पहले बॉडी बनानी है। चलो कमेंट है, ये लाइन नहीं चलने वाली, मैंने इस लाइन को कमेंट दिया हुआ है। उसके बाद एक मेमोरी बना के छोड़ देता हूं, मुझे फ्यूचर में लगने वाली है, और उसका नाम है बॉडीज।
बहुत सारी बॉडीज जब एक एक फूड खाओगे तो उसको कहीं स्टोर कराना पड़ेगा, इसलिए लिस्ट बनाया हुआ है, अपेंड करूंगा मैं। अपेंड फंक्शन होता है लिस्ट के पास एक एक जोड़ने के लिए, तो इसलिए एम्प्टी लिस्ट है। जब बॉडीज स्नेक आप जाके उसको खाओगे तो फिर वो बॉडी बढ़ेगी, तो यहाँ पे अपेंड किया जाएगा, इसलिए इसे पहले ही बना के रखा है। उसके बाद क्रिएटिंग अ स्क्रीन, पहले स्क्रीन तो बना लो, शुरुआत यहीं से करनी है। वैसे भी ये बॉडी तुरंत बनाते नहीं तो भी चलता, बाद में बना लिए होते, मैंने ऐसे ही पहले बना दिया, तो इसकी कोई जरूरत नहीं, इस लाइन को हटा ही देता हूँ, जाने दो, बाद में बना लेंगे। मतलब एक एक स्टेप जाते हैं। क्रिएटिंग अ बॉडी, नहीं बॉडी नहीं, मुझे अभी क्या चाहिए, क्रिएटिंग अ स्क्रीन। स्क्रीन बनाता हूं सबसे पहले। तो मैंने आपको क्या बोला था, एक क्लास है यहाँ पे जिसका नाम है स्क्रीन, और Python में किसी भी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाने के लिए आपको लिखना पड़ता है reference variable is equal to class का नाम, बस बन गया ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट ऐसे ही बनाया जाता है, याद होगा मैंने इससे पहले नोकिया नाम की क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया था या फिर अलग-अलग क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया था, तो मैं ऐसे ही लिखता था N one is equal to Nokia और दो ब्रैकेट्स, वैसे ही। हाँ, लेकिन ये स्क्रीन जो है ना, ये क्लास किस पैकेज के अंदर है पता है, किस मॉड्यूल के अंदर, टर्टल। तो टर्टल डॉट कौन लगाएगा, टर्टल के अंदर है, इसलिए। दूसरी चीज, उसको मैं टाइटल अभी रन करा दूं अगर तो भी कोई इशू नहीं है। देखो F5 दबा दिया है, देखो रन हो गया, स्क्रीन रन हो चुकी है, देख सकते हो विंडो मुझे दिखाई दे रहा है, लेकिन मुझे यहाँ पे लिखा हुआ आना चाहिए snake game, turtle Python turtle graphics नहीं दिखना चाहिए, snake game दिखना चाहिए। तो अब इस स्क्रीन नाम की क्लास के पास बहुत सारे फंक्शंस है, एक एक करके यूज करें, एस डॉट लगा के कर पाओगे आप यूज, क्योंकि ऐसी तो रेफरेंस वेरिएबल है। एस डॉट मैं बोल देता हूँ टाइटल, टाइटल मुझे रखना है snake game, ये मैं टाइटल रखवा देता हूँ snake game, चलो ये टाइटल हो गया। उसके बाद एस डॉट लगा के मैं लिख देता हूँ, टाइटल होने के बाद आप शेप दे सकते हो जो भी आपको देना है, कलर दे सकते हो, शेप तो नहीं दे पाओगे, कलर दे सकते हो, उसका बैकग्राउंड कलर, बीजी कलर नाम का भी फंक्शन है, और आपको जो कलर देना है इसके अंदर बता दो। मैं बोल देता हूँ यहाँ पे, जैसे कि आप लिख सकते हो लाइट ब्लू, चलेगा ना, कुछ भी लिख सकते हो, <clears throat> ब्लैक लिख सकते हो, व्हाइट लिख सकते हो। उसके बाद मैं लिख देता हूँ कि मुझे आखिर में आ, ये है, क्या बोलते हैं इसको, स्क्रीन जो होगी उसकी साइज क्या होनी चाहिए वो भी सेट करनी है। मतलब छह सौ, अभी बात हुई सिक्स हंड्रेड बाय सिक्स हंड्रेड की चाहिए ना, तो एक फंक्शन है सेटअप नाम का, सेटअप, उसके अंदर आपको दोनों आर्ग्यूमेंट्स पास करने पड़ेंगे। विड्थ कितना रखना है वो बता दो, विड्थ नाम की मेमोरी में रख दो 600, हाइट नाम की मेमोरी में रख दो 600।
और कम ज्यादा भी कर सकते हो, विड्थ ज्यादा हाइट कम वगैरह कुछ भी, कैसा भी बना सकते हो। आपका मॉनिटर कैसा है उस पर डिपेंड करता है आपको बनाना कैसा है। अभी मेरा जो मॉनिटर अगर ऐसे होगा लैपटॉप वाली स्क्रीन तो थोड़ी अलग डिस्प्ले बनेगा, मोबाइल का होगा तो थोड़ा अलग। आप स्क्वायर में भी बना सकते हो चाहो तो, नीचे जगह होगी, <clears throat> वो तो आपके ऊपर है। तो ये हो गया, इसको बोलते हैं साइज ऑफ अ स्क्रीन। यहाँ लिख दूं क्या, size of a screen, size of a screen. और उसके बाद इसे रन कराते हैं, देखते हैं क्या snake game दिख रहा है। हाँ, लाइट ब्लू भी दिख रहा है और यहाँ पे snake game लिखा हुआ भी आ रहा है। जैसा मैं चाह रहा था वैसा भी हो रहा है। और ये 600 बाय 600 की स्क्रीन भी है और लाइट ब्लू कलर में भी दिखाई दे रहा है। लाइट रेड कलर देखते हैं होता है क्या, कोई कोई कलर सपोर्ट नहीं करते, रेड ब्लू ब्लैक सारे करेंगे, लेकिन लाइट वर्ड के आगे ऐसा लिखना सारे नहीं सपोर्ट करते। देखें, यही मुझे बताना था, सारे वर्ड सपोर्ट नहीं करेंगे, तो इसलिए इसको ध्यान रखो कि आप सारे नहीं यूज कर पाओगे, कुछ हैं जो यूज कर सकते हो। आप पिंक बोल दो या फिर ऑरेंज बोल दो, आपको जो चाहिए वो बोल दोगे, चलेगा। चलो यहां तक हो गया। सबसे पहले एक गेम बनाने के लिए हमारे लिए जरूरी क्या थी, स्क्रीन जो बन चुकी है। स्क्रीन बनने के बाद सबसे पहले क्या बनाना चाहिए आपके हिसाब से? हाँ, हेड बनाना है सबसे पहले, हेड, क्योंकि पहले फुट बना दोगे, हेड बना दो ना पहले, बाद में फुट बना दो। तो हेड बनाते हैं सबसे पहले, क्रिएटिंग अ हेड लिख देते हैं। और उसके बाद फिर से उसी क्लास को ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा आपको। आप लिख सकते हो टर्टल नाम की जो मॉड्यूल है उसके अंदर फिर से एक टर्टल नाम की क्लास है, उसका ऑब्जेक्ट बना दो। स्क्रीन का मत बनाओ, स्क्रीन थोड़ी बनानी है अब। एक क्लास का नाम है क्या, टर्टल क्लास का नाम है, उसका ऑब्जेक्ट बनाना। क्या बना रहे हो, हेड, तो एच इक्वल टू लिख दो, हेड इक्वल टू लिख दो। चलो हेड इक्वल टू लिख दिया, चलो ये भी हो गया। उसके बाद हेड इक्वल टू, अब यहाँ पे हेड बन चुका होगा। अब आपको करना क्या, रुको रन करा के दिखाऊं हेड बना है कि नहीं। F5 कहाँ गया, दबा तो दिया हूं मैं। हाँ एक दिखाई दे रहा है मुझे छोटा सा, हाँ, लेकिन उसका साइज शेप आपको जो चाहिए वो चेंज करा सकते हो। कराएंगे ना, अभी कराएंगे, वही सब कराएंगे, कलर सेट करेंगे वगैरह सारा काम करेंगे। पहली बात तो हेड जो है वो चले ना, ना आगे जाए ना पीछे जाए, ना ऊपर ना नीचे। हाँ, तो उसकी स्पीड जो है, स्पीड के अंदर जीरो डाल दो। एक फंक्शन होता है स्पीड नाम का, आपने अच्छा किया डीले नाम की मेमोरी बनाई है, अगर इसमें 0.1 डाल दोगे तो उसकी स्पीड हो जाएगी 0.1, तो उतने स्पीड से चलने लग जाएगा। नहीं मैं जीरो कर देता हूँ, वैसे भी वो जीरो ही था, लेकिन जीरो करके रखो, कल को फिर चलने ना लग जाए अचानक। उसके बाद हेड डॉट, एक शेप नाम का फंक्शन होता है, शेप।
और शेप आप सेट कर सकते हो, बहुत सारे शेप है, स्क्वायर है, सर्कल है, एरो है। अभी स्क्वायर करके देखते हैं क्या होता है, रन करूं, देख लेते हैं इसको। नहीं, अरे कुछ गलत, स्पेलिंग गलत हो गई शायद, रुको चेक। हाँ स्पेलिंग गलत हुई ना, स्पेलिंग गलत होगी तो एरर आ सकती है। हाँ ये आप देख सकते हो स्क्वायर मुझे दिखाई दे रहा है, आप इसको सर्कल भी कर सकते हो, बस स्पेलिंग का ध्यान रखना आर्ग्यूमेंट्स पास करते समय, ऐसे कुछ भी लिख दोगे नहीं चलता। सर्कल लिख दूं, हेड सर्कुलर जैसा दिखाई देगा। हाँ बाकी के बॉडी को आप पीछे, अ, स्क्वायर में रख सकते हो, पहला पार्ट आप सर्कल के शेप में भी रख सकते हो। रख दिया, लेकिन बहुत ब्लैक दिखाई दे रहा है। मैं चाहूँ तो उसका कलर भी बदल सकता हूँ। मेरे पास एक फंक्शन है कलर नाम का, कलर, और इसको कर देता हूँ ब्लू। कोई भी कलर कर सकते थे आप। कलर भी हो गया। कलर होने के बाद आप और क्या करा सकते हो इसके अंदर, दिखाता हूँ। ये देखो पूरा का पूरा ब्लू दिखाई दे रहा है यहाँ पे। इसके बाद कलर यहाँ पे सेट होने के बाद आ, मैं चाहूँ तो इसके अंदर जो कलर है वो चेंज कर सकता हूँ। अगर मैं इसके अंदर का कलर चेंज कर दूं तो ये जो बॉर्डर है ना, बॉर्डर, ये बाहर की जो बॉर्डर वो ब्लू ही रहेगी, अंदर का कलर चेंज हो जाएगा। मतलब अंदर रेड दिखाई देगा बीच में। मतलब कैसा मैं बोल रहा हूँ मालूम है, रुको बताता हूँ। ये जो है ना, ऐसा अगर रेड करा दूं, ऐसा ऐसा दिखाई देगा अगर आप अंदर कलर भर दोगे तो, तो वो भी करा सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ। अगर आपको चाहिए कि नहीं मुझे तो फिल करना है कलर अंदर भी, तो मैं लिखता हूँ हेड डॉट फिल कलर, और उसके बाद मैं फिल कलर कर देता हूँ रेड। रेड भी कर दिया। रेड करने के बाद अभी एक बार और मैं आपको दिखा देता हूँ कैसा दिखाई देगा ये। हाँ दिख रहा है, साइड से है थोड़ा ब्लू, रेड वो ब्लू पूरा था लेकिन फिल कर दिया रेड, इसीलिए वो बॉर्डर थोड़ी ऐसी दिखाई दे रही है मुझे। हो गया ना। आप इसको भी सेट करा चुके हो। सेट कराने के बाद आप चाहो तो उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हो। एक फंक्शन होता है गो टू नाम का, हेड डॉट गो टू। शुरुआत कहाँ से करानी है? आ, अपनी जो स्क्रीन है, अभी बात हुई थी कुछ देर पहले, मैंने आपको खुद ही बोला था कुछ देर पहले कि हमारी स्क्रीन इधर है। आ, इधर पीछे ले जाऊं क्या थोड़ा, तो ये कौन सा एक्सिस है, एक्स, मतलब एक्स को माइनस एक सौ पचास कर देता हूं, कॉमा वाई को जीरो कर देता हूं। इससे क्या होगा मालूम है, वो इधर आ जाएगा। ठीक है, वाई स्ट्रेट कौन है, जीरो, और ये कितना है, एक सौ पचास। तो ये एक्स एक्सिस होता है, इसलिए पहले एक्स पास करते हैं फिर वाई करते हैं, तो ये इधर दिखेगा। मान लेते हैं आपको इधर दिखाना है, इधर बीच में, तो आपका एक्स कितना, एक्स है डेढ़ सौ और वाई कितना है, वाई भी डेढ़ सौ, तो ये लिखना पड़ेगा हो जाएगा। तो ये तो आपके ऊपर है। चलो करूं, यहाँ पे गो टू नाम का फंक्शन है, मैं बोल देता हूँ माइनस एक सौ पचास कॉमा जीरो, चलाऊं? हाँ, लेकिन ये जब आगे की तरफ जा रहा है तो अपने आप को रगड़ते रगड़ते जा रहा है, इसीलिए मुझे आ, लाइन भी दिखाई दे रही है। तो हमारे पास एक फंक्शन होता है पेन अप नाम का, अगर आप उस फंक्शन को यूज करते हो तो फिर वो अगर आपके हाथ में पेन है रगड़ रगड़ोगे तो पेन चल जाएगा, अगर पेन को ऊपर लेके जाओगे आगे तो फिर नहीं चलने वाला, तो आगे तो चला जाएगा लेकिन चलेगा नहीं। इसीलिए पहले मुझे पेन अप नाम का फंक्शन यूज करना चाहिए। तो, तो मैं यूज करता हूँ इससे पहले हेड डॉट पेन अप और जीरो जीरो पे ही रखता हूँ इसको, क्योंकि हेड की शुरुआत जीरो से ही करना है हमें। हाँ, फूड को दूर रख देंगे, फूड को बनता तो सब उधर ही है जीरो पे ही, लेकिन फूड को दूर रखेंगे। अब एकदम उसी पे फूड थोड़ी रहेगा उसके हेड के ऊपर, फूड को तो दूर रखना पड़ेगा हमें कहीं तो, तो वो भी हम रखेंगे अभी यहाँ पे। उसके बाद इसकी एक, इसके पास एक वेरिएबल है हेड डॉट डायरेक्शन, उसमें हम स्टार्टिंग में क्या इनिशियलाइज करने वाले हैं पता है? स्टॉप, याद रखना, मतलब ये रुका है, ये इनिशियलाइज करना पड़ेगा डायरेक्शन नाम के वेरिएबल के अंदर। ये रख दो, बाद में होगा जो वो होगा, बस आपको इतना कोड जरूर लिखना पड़ेगा। तो इसलिए इस चीज को ध्यान में रखो कि हम कैसे लिख रहे हैं। अब यहां तक हो गया, हेड बन गया। अब क्या बनाते हैं? फूड। हेड के बाद फूड बना दो। तो मैं लिखता हूं creating a food, creating a food for snake. तो चलो सेम चीज कॉपी कर लूं क्या यहां से, क्या कॉपी और यहाँ पे पेस्ट कर दूं, जल्दी हो जाएगा। और फूड का कलर मैं कर देता हूं, फूड को भी सर्कल की जगह स्क्वायर फॉर्म में रख सकते हो, स्क्वायर। और इसका कलर कर देता हूं रेड, इसको कर देता हूं ब्लू, इसको कर देता हूं, उल्टा कर देता हूं। और पेन अप, और इसकी डाई, इसको फूड को लेके जाते हैं, काम करते हैं डेढ़ सौ और दो सौ पे, थोड़ा दूर देखते हैं कहाँ जाएगा। और उसके बाद दिखाता हूं इसको रन करा के। हाँ, यहाँ फूड रखते हैं चाहिए तो ठीक है, इससे कोई इशू नहीं, आप रख सकते हो। और दूसरी चीज, जब फूड जा रहा था तो दिख रहा था, फिर से रन कराऊं, जाते समय दिखा, दिखना नहीं चाहिए। देखिए ऐसा लगा गया, लेकिन क्या करते हैं मालूम है, हम हाइड कर देते हैं फिर भेजेंगे। एक फंक्शन होता है भेजने, गो टू से पहले लिख दो head dot hide turtle, H T नाम का फंक्शन, हाइड, भेज देने के बाद show turtle, head dot show turtle, <clears throat> ये फंक्शन यूज कर लेता हूं।
और ये क्या, ये कहीं मूव नहीं होने वाला, इसलिए डायरेक्शन नाम की मेमोरी बनाऊंगा ही नहीं। बस अभी देखते हैं, देखो देखिए डायरेक्ट उधर ओपन हुआ, जाते हुए नहीं दिखा। चाहिए तो फिर से दिखा देता हूं एक बार आपको। ये देखो, इससे आपको एक आइडिया आ जाएगी, डायरेक्ट उधर ही ओपन हुआ है वो, अब जाते हुए आपको नहीं दिखेगा। हो गया। उसके बाद आगे चलते हैं। आ, हेड बना, फूड बना, उसको जब खाया जाएगा तो क्या बढ़ेगा, स्कोर। पहले स्कोर भी बना लो, तो मैं लिख देता हूं यहाँ पे creating a score board, creating a score board. अब स्कोर बोर्ड बनाना है मुझे अगर सबसे पहले तो टर्टल डॉट, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टर्टल, और वापिस से उसी ऑब्जेक्ट बार बार टर्टल का ही बनाना है, कोई भी नई चीज चाहिए तो टर्टल का ही ऑब्जेक्ट बनाओ। और इसको रखवा देता हूँ स्कोर बोर्ड नाम का एक एसबी बना लेता हूँ। चलो ऑलरेडी ऊपर एससी नाम की मेमोरी बनी हुई है, उसको पड़े रहने दो, उसमें कुछ मत करो। बस आपने यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बना लिया, रेफरेंस वेरिएबल का नाम है एसबी। अब क्या करोगे आप, शेप, इसका भी शेप ऊपर का ही सब कॉपी कर लिए होते तो भी चल जाता, वही काम करने वाले हो सारा। शेप मैं इसमें शेप में रख देता हूँ स्क्वायर। वैसे शेप की कोई जरूरत ही नहीं है, मैं तो ये ऐसे ही कर रहा हूँ, इसकी कोई जरूरत नहीं, लेकिन चलो लिख दिया <coughs> क्योंकि मुझे टेक्स्ट फॉर्मेट में चाहिए स्कोर, ये क्या स्क्वायर वगैरह जैसा नहीं चाहिए मुझे, तो इसकी कोई जरूरत नहीं है। हटा दूं क्या? अभी क्या करते हैं, इसके अंदर सबसे पहले इसको पेन अप कर लेता हूं, इसको एक जगह से दूसरी जगह भेजता हूं। किधर स्कोर बोर्ड कहाँ दिखना चाहिए, कोने में ऊपर, मतलब लेफ्ट साइड में ऊपर दिखता है ना एक स्कोर बोर्ड, राइट साइड में तो फूड चला जा रहा है, इसको लेफ्ट में रखते हैं। पेन अप करके इसको भेज दूं क्या ऊपर, तो मैं इसको भेजना चाहता हूं अगर मैं ऊपर, तो मैं लिखता हूं स्कोर बोर्ड डॉट हाइड कर लो पहले, या फिर पेन ऊपर करके हाइड करो या कुछ भी करो, उससे चलता है। हाइड कर लिए क्यों, क्योंकि मुझे कुछ और शो करवाना है। तो पहले इसको भेजता हूं मैं score board dot go to कहाँ, minus two fifty comma two fifty, मतलब लेफ्ट साइड में ऊपर चला जाएगा। माइनस टू फिफ्टी लिख दिया ना, एक्स एक्सिस माइनस कर दिया आपने, मतलब ऊपर और टू फिफ्टी है तो उधर जाएगा वो। Minus two fifty comma Y है, वाई टू फिफ्टी है, प्लस में है वाई, हाँ मतलब स्ट्रेट है, वाई ऐसा होता है, बराबर है, हो गया। ये देखो ना, दिखा दूं, माइनस टू फिफ्टी, ये आपका एक्स है, माइनस टू फिफ्टी मतलब इधर होगा, और लिखा है टू फिफ्टी वाई मतलब टू फिफ्टी यहाँ पे होगा, मतलब इधर दिखेगा, हाँ इधर ही दिखाना हमें बस।
उसके बाद यहाँ पे और आगे चलते हैं। उसके बाद एक फंक्शन होता है एस बी डॉट राइट। अगर आपको टेक्स्ट राइट करवाना है तो राइट लिखना पड़ेगा, इस फंक्शन को यूज करना पड़ेगा। इस फंक्शन के अंदर कुछ आर्ग्यूमेंट्स पास करने पड़ेंगे कि क्या राइट करवाना है। आप जो भी प्रिंट कराना चाहते हो डायरेक्ट लिख सकते हो। दिखना चाहिए स्कोर कोलन जीरो, अच्छा दिखेगा। थोड़ा सा एंड लगा दो बीच में, मतलब अलग दो पार्ट दिखेंगे। ये खाली कैसा दिखना चाहिए प्रिंट के अंदर, देखो जैसा हम लिखते हैं वैसे राइट नाम के फंक्शन के अंदर हम लिख सकते हैं, जो डायरेक्टली वहां पे राइट हो जाएगा। तो उसके बाद यहाँ लिख देता हूँ हाईएस्ट स्कोर, ये तो आप कुछ भी करा सकते हो, हाईएस्ट स्कोर। और जो हमारा हाईएस्ट स्कोर है वो मैं सेट कर देता हूँ, वो भी जीरो, क्योंकि पहली बार तो सब जीरो होगा। To print a message for the first time, बाद में बदल जाएगा, बाद में जो करना है वो तो करेंगे ही। हो गया, यहाँ तक हुआ, राइट भी करवा लिया। अभी उसके बाद क्या करते हैं, इसको पहले रन करा के देखना चाहता हूँ कैसा दिखता है। हाँ, मैं ऐसा ही देखना चाहता था, मुझे एक जगह स्कोर और वो सब दिखाई दे रहा है। तो शेप वगैरह देने की कोई जरूरत है ही नहीं, मैंने हटा दिया, उसकी क्या जरूरत है आपको। सिर्फ ऑब्जेक्ट बनाओ, पेन अप करो, उसको ऊपर भेजो, फिर उसके बाद, अ, स्कोर जो प्रिंट कराना करा दो कहीं भी, बस हो गया। अब और आगे चलते हैं। अब आपको क्या करना है, कुछ फंक्शंस यूज करना है। जब वो मूव करेगा एक जगह से दूसरी जगह, तो एक फंक्शन है मूव नाम का, बनाएंगे। अब नए नए फंक्शंस हमें बनाने पड़ेंगे सारे। ऊपर जाने के लिए एक फंक्शन बनाएंगे, तो मैं लिख देता हूं मूविंग इन ऑल डायरेक्शंस, लिख दो creating a functions, creating functions for moving in all directions. क्या होता है, ऐसा लिखा होता तो पता होता कौन सी चीज क्या कर रही है। और यहाँ पे भी लिख सकते हो फॉर हाइडिंग अ टर्टल। क्या होता है फिर आप जब पढ़ते हो तो आपको याद नहीं आता ये क्या चीज है। यहाँ पे क्या लिख दूं, फॉर शोइंग अ टर्टल, तो ये टर्टल यहाँ पे शो किया जाएगा। अब अगर आपका स्नेक जो है मूव कराना है उसे ऊपर की तरफ, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूं डेफ मूव अप नाम का एक फंक्शन होगा, वो मैं लिख देता हूं, ताकि स्नेक मूव करेगा एक जगह से दूसरी जगह पे। वेळ है अजून, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूं मूव अप। अब उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे आपने डायरेक्शन नाम की मेमोरी में सबसे पहले क्या स्टोर कराया था, तुम बता सकती हो? हाँ, डा-, डायरेक्शन नाम की मेमोरी में तुम बता सकती हो? नहीं। तुम बता सकती हो? स्टॉप कराया था स्टोर। तुम लोग पेन से लिख भी रहे हो क्या?
अच्छा ठीक है। तो डायरेक्शन नाम की मेमोरी में मैंने क्या स्टोर कराया था? स्टॉप, आपको याद होगा। तो मैं लिखता हूं, अगर आपको ऊपर की तरफ स्नेक को ले जाना है, आपको ऊपर की तरफ, तो देखो मैं क्या लिखता हूं, इफ यदि डायरेक्शन नाम की जो मेमोरी है, हेड डॉट, हाँ डायरेक्शन नॉट इक्वल टू, मैं लिख देता हूं डाउन। अगर डाउन नहीं है तो मुझे एक बात बताओ, स्नेक अगर नीचे की तरफ जा रहा है तो क्या डायरेक्ट उल्टा ऊपर की तरफ जाने लगेगा क्या? नहीं, मतलब अगर वो डाउन में नहीं है तो ही ऊपर जा सकता है, मतलब लेफ्ट में होगा तो, राइट में होगा तो, लेकिन नीचे की तरफ है तो नहीं जा सकता। तो अगर आपको उसे ऊपर भेजना है तो उसका लेफ्ट या राइट में होना जरूरी है। तो आप लिख सकते हो यदि आपका डायरेक्शन लेफ्ट या राइट है तो उसे ऊपर भेजो, या फिर उससे अच्छा बोल दो अगर डाउन में नहीं है तो ऊपर भेजो। तो मैंने क्या लिख दिया, यदि डाउन में नहीं है तो हेड डॉट डायरेक्शन क्या सेट कर देना है, और वो लिख देता हूं अप। पहले स्टॉप था, अभी क्या सेट कर दिया, अप, ये लिख दो, बात खत्म। ये सब मैं कैसे लिख रहा हूं वो ध्यान देना। इफ इंडेंटेशन, गलतियां आपसे सिर्फ इंडेंटेशन में ही होने वाली हैं और कोई गलती नहीं होगी। उसके बाद एक फंक्शन और बनाते हैं, ऐसे ही सारे बना लूं, कॉपी पेस्ट पेस्ट, चारों डायरेक्शन हो गई। स्टॉप के लिए एक और बना के रख देता हूं, एक मिनट खाली। हेलो, हाँ, अब यहां तक तो हो गया है।
थोड़ा कॉल।
इसके बाद क्या, अब आपने अगर अप कर लिया है तो अब क्या करना चाहिए आपको, डाउन। डाउन में अगर आपको ले जाना है, आप मुझे एक बात बताओ, तो क्या नहीं होना चाहिए, अप नहीं होना चाहिए। तो मैं यहां लिखूंगा यदि हेड डॉट डायरेक्शन अप नहीं है तो कहां ले जाओ, डाउन, बात खत्म। अगर मुझे उसे लेफ्ट में ले जाना है तो क्या लिखूं, डायरेक्शन क्या नहीं होना चाहिए, राइट नहीं होनी चाहिए। लेफ्ट में ले जाना मतलब ऐसा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ऊपर या नीचे रहेगा तो लेफ्ट में जा सकता है ना, तो वो भी एक ठीक है। तो ये भी लिख दिया, और यहाँ पे क्या लिख दूं, लेफ्ट, लेफ्ट में ले जाना। और यहाँ पे क्या है, अगर मैं लिख दूं मूव राइट, राइट में जाने के लिए एक फंक्शन बना रहा हूं राइट, लेफ्ट में यदि नहीं है तो कहाँ ले जा सकते हो आप उसे, राइट में ले जा सकते हो। उसके बाद मैं चाहूं तो इसके अलावा मूव स्टॉप भी यूज कर लूं क्या, अगर स्नेक चल रहा है उसे रोकना चाहते हो आप तो मूव स्टॉप नाम की फंक्शन को कॉल कर सके आप रोक सकते हो, और डायरेक्ट हेड डॉट डायरेक्शन बोल सकते हो। हेड डॉट डायरेक्शन की जो वैल्यू है वो सेट कर सकते हो, यहाँ पे स्टॉप कर सकते हो। बस रोकने के लिए डायरेक्ट स्टॉप कर दो, फिर ये मत देखो किधर जा रहा है, डायरेक्ट स्टॉप। ये क्या जरूरत है देखने की, क्या ऊपर जा रहा है तो नहीं रोक सकते, क्या नीचे जा रहा है तो नहीं रोक सकते, लेफ्ट राइट कहीं भी जाए रोक सकते हो। इसीलिए यहाँ पे इफ की जरूरत मुझे नहीं पड़ी, तो ये मैंने डायरेक्टली लिख दिया। उसके बाद अब फंक्शन बनाऊंगा, एक एक करके मूव कैसे करें। डेफ मूव नाम का एक फंक्शन बना रहा हूं और उसके अंदर अब वापस से मुझे कुछ आर्ग्यूमेंट्स पास करने हैं। यदि head dot direction, head dot direction, अगर हेड की डायरेक्शन अप है, पहले मैं अप ले लूं क्या, यदि अप है मतलब डायरेक्शन हेड अगर ऊपर की तरफ है, अगर स्नेक जो है अपना वो ऊपर की तरफ जा रहा है तो 20 से बढ़ाना पड़ेगा ना, तभी तो और ऊपर जाएगा, और 20 बढ़ाओगे और ऊपर जाएगा। मुझे बताओ एक्स को बढ़ाना पड़ेगा या वाई को? ऐसा स्ट्रेट क्या होता है, एक्स होता है, वाई होता है, तो वाई को बढ़ाना पड़ेगा ना, एक्स को क्यों बढ़ाना पड़ेगा? तो अभी मैं यहाँ पे लिख सकता हूं, जैसे कि आ, मैं लिख देता हूं वाई को बढ़ाना पड़ेगा, कितना करना पड़ेगा, हेड डॉट, पहले वाई कोऑर्डिनेट पता तो कर लो वाई कोऑर्डिनेट कितना है। एक फंक्शन होता है वाई कोऑर्डिनेट नाम का, जो जिस समय ये बताएगा वो कि इस समय आपका स्नेक कहाँ पे है, वो वो पता चल गया, मान लेता हूं पता चल गया दस पे है, जीरो पे नहीं दस पे है, तो वो क्या करेगा वाई के अंदर डाल देगा दस, उसमें बीस बढ़ा दो मतलब आगे चला जाएगा, बीस बढ़ा दो और आगे चला जाएगा, बीस बढ़ा दो और आगे चला जाएगा। तो आप लिख सकते हो हेड डॉट, एक फंक्शन है सेट वाई नाम का, सेट वाई नाम के फंक्शन को कॉल कर देता हूं यहाँ पे और लिख देता हूं वाई प्लस ट्वेंटी, बस हो गया। अब आपका हेड जो है स्नेक है वो ऊपर की तरफ जाएगा। इसी को कॉपी करूं मैं, नहीं इसको ही कॉपी लिख दूं क्या डायरेक्ट ही, चलो अब बोलो इफ हेड डॉट डायरेक्शन, अगर मेरा डायरेक्शन डाउन है, डाउन या फिर लेफ्ट है, आप बताओ मुझे अगर मेरी डायरेक्शन स्नेक की लेफ्ट की तरफ है, लेफ्ट मतलब आपका जो स्नेक है लेफ्ट की तरफ जा रहा है, तो किसको बढ़ाना पड़ेगा बोलो, बढ़ाना या घटाना पड़ेगा? घटाना पड़ेगा, माइनस की तरफ है ये, तो किसको, एक्स को ना। तो मैं लिखता हूं x equal to head dot, पहले एक्स कोऑर्डिनेट क्या है पता कर लो, ये बता देगा, बाद में लिख दो हेड डॉट क्या सेट एक्स, क्या लिखूं बोलो, एक्स माइनस ट्वेंटी या x plus twenty, minus twenty, बात खत्म। उसके बाद इफ हेड डॉट डायरेक्शन, और डायरेक्शन अगर डाउन है, डाउन, तो क्या करें, डायरेक्शन यदि डाउन है तो, तो कौन है स्ट्रेट, अप डाउन में कौन रहता है, एक, वाई। तो अभी मैं लिखता हूं y इक्वल टू, क्या लिखूं, हेड डॉट वाई कॉर नाम का एक फंक्शन होता है, ये बता देगा पोजीशन क्या है। फिर हेड डॉट सेट कर देंगे y की पोजीशन क्या, y माइनस ट्वेंटी, नीचे की तरफ माइनस ही जाने वाला है, बस बात खत्म। उसके बाद इफ यदि हेड डॉट डायरेक्शन, और मैं यहां लिख दूं क्या, राइट, राइट लिख देता हूं मैं, और इसकी, और यहां लिख देता हूं x equal to head dot x cor, और उसके बाद यहां पे लिख देता हूं मैं हेड डॉट सेट एक्स, और यहां क्या लिखूं, y माइनस ट्वेंटी, अरे सॉरी x प्लस ट्वेंटी, बस हो गया, बात खत्म हो गई। यहां तक आपका कोड हो चुका है। बस इसको रन करने से कुछ नहीं होने वाला। मेन तो इवेंट हैंडलिंग है कि मैं इस बटन पे दबाऊंगा तो स्नेक मेरा आगे आगे जाने लगेगा। अभी तो इवेंट हैंडलिंग का कोड ही नहीं लिखा, बटन पे दबाने पे क्या होना चाहिए वो कहाँ लिखा। मेन तो कोड वही है, ये नहीं है। ये तो डिजाइन वाला पार्ट था जो हमने रेडी करा लिया है। स्नेक हमें ऐसा दिखाई देगा, स्क्रीन ऐसी दिखाई देगी, फिर किस डायरेक्शन में जाना है वगैरह, कौन सा बटन दबाने पे ऊपर जाए, कौन सा दबाने पे लेफ्ट जाए, हमारे पास एरोज है ना, उसको ही यूज करेंगे। आप चाहो तो डब्ल्यू ए डी और जेड इसको भी यूज कर सकते हो, नहीं क्या करते हैं ना, डब्ल्यू से ऊपर जाता है, हम गेम्स खेलते हैं तो हम इस इन बटन से भी खेलते हैं, एस से नीचे आता है, ठीक है। तो चलो इतना ही आज हम देखेंगे। अगला बैच है मेरा, आपका अगला लेक्चर फिर से जब रहेगा मैं आपको बता देता हूँ ग्रुप पे कब लेना है, तो फिर हम इसके ही अगले पार्ट को अगले लेक्चर में पूरा खत्म करेंगे। कुछ पूछना है पूछो, जितना भी कोड बता, ऑनलाइन वालों को कुछ पूछना है क्या?